नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Kotak Mahindra Bank ltd के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Kotak Mahindra Bank ltd में आज जो है ढाई परसेंट से ऊपर की गिरावट देखने को मिली और इस गिरावट के पीछे का मेन कारण क्या है वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो जी हाँ दोस्तों, बने रहिए Jk EduTech के साथ और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करके Jk EduTech को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन वाले बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। देखिए, होता क्या है कि जब मार्केट में गिरावट होती है या मार्केट में जब तेज़ी होती है किसी स्टॉक्स में, तो हम क्या करते हैं ना, उसका बेसिक स्टडी करने की कोशिश करते हैं, मेन कारण ढूंढने की कोशिश करते हैं। और मैं चाहता हूं कि आप लोग भी ये चीज़ करें कि जब किसी स्टॉक्स में गिरावट होती है तो कोई ना कोई न्यूज होती है, या जब कोई स्टॉक भागता है तो उस पर कोई ना कोई गुड न्यूज होती है। तो आज जो है तकरीबन 2.61% की जो भयंकर गिरावट आपको Kotak Mahindra Bank ltd में देखने को मिली है, तो इसके पीछे भी कोई ना कोई न्यूज जरूर होगी। तो आज जो है उसी न्यूज़ के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो Kotak Mahindra Bank ltd में एक ब्लॉक डील कल होने वाली है और आपको पता है कि जब किसी स्टॉक्स पे ब्लॉक डील होती है या बल्क डील होती है तो उसमें मोमेंटम बहुत तेज़ होता है। तो यहाँ पर Kotak Mahindra Bank ltd में Canada pension fund, जो एक इंस्टीट्यूशनल बायर है Canada pension fund, वो जो है 24 मार्च यानी टुमारो यानी कल की डेट में जो है वो अपना स्टेक यहाँ पर सेल करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, Canada pension fund जो है एक मेजर स्टेक होल्डर है Kotak Mahindra Bank ltd का, क्योंकि Kotak Mahindra Bank ltd का शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो सबसे ज़्यादा स्टेक यहाँ पर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर का है। तो ये जो डील होने वाली है इसकी साइज जो है तकरीबन 28 मिलियन शेयर्स की होने वाली है। तो 12 मिलियन शेयर के करीब में जो है ये बेचा जाएगा और आप ये जो डील होगी वो 0 से 5% के डिस्काउंट के बीच में होगी। बताया जा रहा है कि कल जो डील होगी Canada pension fund जो stake Kotak Mahindra Bank ltd में बेचेगा वो सोलह सौ इक्यासी रुपये छब्बीस पैसे से लेकर सत्रह सौ उनहत्तर रुपये पर शेयर के हिसाब से जो है यहाँ पर Canada pension fund जो है Kotak Mahindra Bank ltd में अपना शेयर सेल करेगा। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और कई लोग बोल रहे हैं कि नहीं ये तो बहुत बुरी खबर हुई, बैंक बर्बाद हो जाएगा। देखिए, ऐसी डील होती रहती है और ये जो डील की कीमत है तकरीबन 4,707 करोड़ से लेकर 4,955 करोड़ के करीब में जो है ये डील होने वाली है। तो इस ब्लॉक डील के कारण जो है आज के दिन में जो है 2.61% की जो है भयंकर गिरावट जो है Kotak Mahindra Bank limited में देखने को मिली। और टॉप फाइव लूजर्स में देखें तो नंबर वन पोजीशन पर यहाँ पर Kotak Mahindra Bank limited दिखाई दिया। तो आपको क्या करना चाहिए, शेयर्स बेच देना चाहिए? बिल्कुल नहीं दोस्तों, क्योंकि आगे जो मैं वीडियो में बताना चाहूँगा दोस्तों, ये देखने के बाद आप कतई जो है इस शेयर को एक भी शेयर्स बेचेंगे नहीं, क्योंकि Kotak bank, Kotak Mahindra bank limited एक दिग्गज बैंक है दोस्तों, और जितने भी बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स हैं बजाज फाइनेंस और बजाज फिनसर्व को छोड़कर, तो आप देखें तो सबसे ज़्यादा रिटर्न Kotak Mahindra Bank limited ने दिया है। और एक पॉजिटिव न्यूज ये भी आ रही है कि Kotak Mahindra Bank limited जो है और Axis bank on Tuesday acquire किए हैं 7.84% स्टेक जो है ONDC। अब ये ONDC क्या है, एक डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को तैयार करने के लिए यहाँ पर Kotak Mahindra Bank limited ने 7.84% का स्टेक लिया है यहाँ पर ONDC limited में। तो ONDC limited एक open network for digital commerce company है और इसमें 10 करोड़ के करीब में जो है यहाँ पर शेयर, तकरीबन 10,000 इक्विटी शेयर जो है यहाँ पर खरीदा गया है Kotak Mahindra Bank limited के द्वारा। तो एक अच्छी न्यूज़ भी ये भी है। तो आप एक तरह से देखिए कि जब कोई मेजर स्टेक बेच रहा है तो बैंक कोई बर्बाद तो नहीं है, बैंक का कोई फंडामेंटल तो नहीं बिगड़ रहा, बैंक अभी भी स्टेबल है। एक लार्ज कैप का बैंक है दोस्तों, बैंकिंग सेक्टर का हाथी आप बोल सकते हैं। HDFC bank limited के बाद तीन लाख इक्यावन हज़ार उनतीस करोड़ का मार्केट कैप का शेयर है दोस्तों, आपको नहीं भूलना चाहिए। रेवेन्यू देखेंगे तो जून 2021 में क्वार्टर वन में देखेंगे तो 8,043 करोड़ का रेवेन्यू, क्वार्टर टू में देखेंगे तो 8,233 करोड़ का रेवेन्यू, और दिसंबर क्वार्टर में देखेंगे तो 8,626 करोड़ का रेवेन्यू जो है यहाँ पर Kotak Mahindra Bank limited ने किया है। बैंक का फंडामेंटल नहीं बिगड़ रहा, बैंक अच्छा काम कर रहा है, बैंक साल दर साल क्वार्टर ऑन क्वार्टर अच्छी तरीके से तरीके से यहाँ पर परफॉर्म करता हुआ नजर आ रहा है। क्वार्टर वन में देखें तो नेट प्रॉफिट 1,806 करोड़ का हुआ था Kotak Mahindra Bank limited में। वहीं क्वार्टर टू में देखें तो इसका नेट प्रॉफिट बढ़कर दो हज़ार नौ सौ नवासी करोड़ हो गया है और क्वार्टर थ्री में देखें तो 3,303 करोड़ का net profit Kotak Mahindra bank limited ने दिसंबर क्वार्टर में जनरेट किया है। जहां इसका ईपीएस जो है पंद्रह रुपये सात पैसे था, अब वो बढ़कर सत्रह रुपये पंद्रह पैसे हो चुका है। और जैसा मैं आपको बोल रहा हूं कि इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो सबसे ज़्यादा स्टेक यहाँ पर देखेंगे तो तकरीबन 42.58% के करीब में फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर का है, यानी विदेशी लो, लोगों ने इसमें दबाकर इन्वेस्टिंग की है। और हमारे देश के जो म्यूचुअल फंड्स हैं वो भी कम नहीं है, पंद्रह दशमलव उनतीस परसेंट के करीब में यहाँ पर म्यूचुअल फंड ने भी अपना स्टेक बरकरार रखा है और 26% का स्टेक प्रमोटर के पास है और सोलह दशमलव कुछ परसेंट का स्टेक जो है आम जनता के पास है।
ऑल टाइम रिटर्न को देखें तो तिहत्तर हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ का रिटर्न यहाँ पर, दो तिहत्तर हज़ार दो सौ चौंसठ परसेंट का रिटर्न यहाँ पर Kotak Mahindra Bank limited ने दिया है। इतना हैवी रिटर्न तो H D F C bank limited ने भी नहीं दिया है। तो एक मल्टी बैगर शेयर है दोस्तों, और इस डील की वजह से कल मार्केट में तीन चार परसेंट की डाउन साइड में गिरावट देखने को मिलती है, तो आपको घबराना नहीं चाहिए, आपको इसमें और ज़्यादा क्वांटिटी ऐड करनी चाहिए, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटी बहुत कम मिलती है। और जो मार्केट का जो दिग्गज प्लेयर होता है ना, जो ईगल आई, वो इसी चीज़ को देखता है और इसी चीज़ की फिराक में पड़ता है कि कब कोई अच्छा शेयर्स डिस्काउंट में मिले कि वो लपके। और आज भी डिलीवरी डेटा आप चेक करें नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट पर जाकर, तो आप पाएंगे कि आज की डेट में Kotak Mahindra Bank limited में बत्तीस लाख छब्बीस हज़ार तीन सौ चालीस की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से सोलह लाख अड़तीस हज़ार दो सौ इक्यासी की क्वांटिटी में शेयर्स की डिलीवरी उठाई गई है। तकरीबन पचास दशमलव अठहत्तर परसेंट के करीब में आज यहाँ पर Kotak Mahindra Bank limited में इतनी गिरावट के बावजूद माल उठाया गया है। लेकिन दिक्कत क्या है दोस्तों कि हमारे देश के जो रिटेल निवेशक हैं, जो अभी अभी स्टॉक मार्केट में आए हैं, जैसे ही किसी स्टॉक्स में कोई न्यूज आती है तो उनको ऐसा लगता है कि उस बैड न्यूज की वजह से पूरा मार्केट ख़त्म हो जाएगा। अरे 2008 में जब कुछ नहीं हुआ तो अब क्या होगा? कोविड से भी आप रिसर्च कीजिए कि कोविड में क्या हालत थी, पूरा देश बंद था, पूरा विश्व बंद था। उस समय जब मार्केट का कुछ नहीं हुआ तो इस जो ये छोटी मोटी न्यूज आती है ना, ये टेम्परेरी न्यूज होती है, मार्केट को इससे कोई लेना देना नहीं है। एक से दो दिन तक शेयर्स पर प्रभाव पड़ेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपको अच्छा ही प्रॉफिट मिलेगा। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।